हलो दोस्तों मेरा नाम है आलिम और आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 10th मैथ का चैप्टर नमबर 5 मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन इसकी फर्स्ट वीडियो मैंने अप्लोड कर दी है जिसमें हमने पढ़ा था कोशन नमबर 2 और फिर इंटोड़क्शन आज हम पढ़ने व कर लेते हैं एपी के वारे में कि एपी क्या होती है वैसे बता चुके हैं हम लेकिन एक वार फिर से बता देते हैं कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन किसको बोलते हैं एक ऐसी सीरीज जिसका डिफरेंस सेम होता है उसको हम क्या बोलते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बोलत बार तो फिर यह एक एपइ होगी अगर डिफ्रेंस सेम नहीं आता है तो यह एक एपइ नहीं है कैसे डिफ्रेंस निकालते है second में से second term में से first term को minus करते हैं अब third में से second term को minus करेंगे fourth में से third को इसी तरीके से fifth में से four को minus करके check करेंगे eight में से five minus करेंगे तो कितना बचेगा three eleven में से eight को minus करेंगे three fourteen में से eleven को minus करेंगे again three यहां पे भी कितना रहा है three तो difference is same and we can say it is an AP हम बता सकते हैं कि यह एक AP है पी का concept आपको clear हो चुका होगा अब चलते हैं अपने question number 3 पे question number 3 हमें दे रखा यहां पे for the following APs write the first term and common difference first term और common difference हमें यहां पे बताना है और हमें दे रखा है question number 1 में एक series यह मतलब हमें यह APs दे रखी यह भी AP है यह भी AP है तो इसका हमें common difference निकालना है और इसका first term बताना है तो हमें दे रखा यहां पे 3,1,1,1,3 इसी तरीके से आगे तक तो जो पहली वाली term होती है यही first term होती है और इसको हम A से denote करते हैं तो बस यह हो जाएगी हमारी कौनसी term first term तो हम यहां पे लिख देंगे first term A is equal to कितनी है बताओ 3 है तो यह 3 हो गई common difference कैसे से निकालते है common difference अभी बताया था common difference निकालने के लिए common difference को हम D से denote करते हैं तो D is equal to क्या हो जाएगा second term में से second term में से first term को minus करेंगे तो one second term है first term क्या है 3, minus 3 हो जाएगा 3 में से 1 minus करेंगे यहाँ पे common difference D की value आ चुकी है यहाँ पे देख लेती हैं दूसरे वाले question में क्या दे रखा है हमें first term निकाल ना थी वो हमने निकाल ली common difference मतलब D की value निकाल न थी वो हमने यहाँ पे निकाल चुके हैं यहाँ पर भी first term find out करना है तो first term कितनी है first term एक कि वैलिए कितनी है minus का 5 यहां पे हम लिख देंगे जो first term पहले term दे रखे होगे वही first term होगे अब हमें क्या निकालना था दूसरा common difference तो निकाल लेते हैं common difference कैसे निकालते हैं common difference d is equal to second term में से first term को minus करते हैं minus का 1 minus और यह already minus में दे रखा है तो यह minus में bracket में लिखा जाएगा यहां पर कर देते हैं इसको solve minus का 1 और minus बीच में bracket कभी भी लगा हो minus इदर हो इदर भी minus बीच में bracket तो यह bracket multiply के तरह work करता है अगर यहां पे plus का 5 होता यहां minus का होता बीच में bracket होता तो भी क्या होती multiply होती तो यहां पे minus की multiply क्या होती है माइनस और माइनस की multiply प्लस हो जाएगी यहाँ पे और यहाँ 5 आ जाएगा और 5 में से बन जाएगा तो कितना बचेगा 4 तो common difference यहाँ पे कितना आ गया 4 आ गया मतलब D की value यहाँ पे 4 हमने find out कर लिए इसका third और fourth part देख लेते हैं third part में हमें दे रखा है यहाँ पे 1 upon 3, 5 upon 3, 9 upon 3 और 13 upon 3 इसी तरीके से आगे तक तो हम इसका first term यहाँ पे देख लेते हैं first term हमें कितनी दे रखी है 1 upon first term को हम ए से denote करेंगे तो ए की value कितनी है 1 upon 3 है तो यह आ जाएगी first term और हमें कौनसा difference देखना होता है common difference ठीक है common difference की value हमें दे रखी है यहाँ पे d की value कितनी दे रखी है कैसे निकालते हैं 5 upon 3 second term में से first term को minus करते हैं 1 upon 3 तो अब इसको कैसे solve करेंगे यहाँ जब भी denominator में जब denominator same होता है तो उन में से एक को लिख लेते हैं और जैसा उपर दे रखा होता है वैसे ही लिख लेते हैं 5 फिर उसके बाद minus तो minus लिखेंगे फिर बन लिखा है 1 लिख देंगे अब इसको solve करेंगे 5 में से बन गया तो कितना बचेगा यहाँ पर 4 बचेगा और upon में कितना आ जाएगा 3 तो D की value हमारी कितनी आ चुकी है यहाँ पर 4 upon 3 आ गई अब यहाँ पर आ जाते हैं इस वाले में देख लेते हैं इस वाली series में हमें AP दे रखी है 0.6, 1.7, 2.8 और 3.9 इसी तरीके से आगे तक तो first term इसकी कितनी हो जाएग यहाँ पर A की value हमें दे रखी है 0.6 तो यह first term हो गई, अब हमें निकालना है क्या, common difference, तो common difference की value कितनी आ जाएगी यहाँ पर D की value हम निकालेंगे, कितनी आ जाएगी, second मैं से first term को minus करेंगे, 1.7 minus 0.6 minus कर देंगे, कैसे minus करते हैं, 7 मैं से 6 जाएगा, तो कितना बचेगा, बीच में point लगा है, point लगा दिया, और बन में से 0 जाएगा, तो कितना बचेगा, 1 बच जाएगा, यहाँ पर मतलब 1.1 यह हमारा common difference यहाँ पर आ जाएगा, तो इस तरीके से हमारा question number 3 complete हो चुका है, पाते है, question number 1 की तरफ, question number 1 हमारे पास में है, जिसमें दे रखा है, in which of the following situations does the list of numbers, यहाँ पर यहाँ पर यह बताया गया है, नीचे कुछ situations आपको दे रखी है, इसमें यह बताना है कि यह AP बनार, AP बन रही है या नहीं, अगर AP बन रही है, तो क्यों, वो हमें यहाँ पर find out करना है, मतलब simply यह find out क करना है कि यह AP है, यह बनी situation यह नहीं है, अगर है तो क्यों है, ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं, क्या situation दे रखी है, the taxi fare, after each kilometer, when the fare is rupees 15, for the first kilometer, and rupees 8 for each additional kilometer, यह कर रहे हैं, taxi fare, मतलब taxi का क्राया, इन्होंने बोला है, taxi का जो क्राया है, हर एक kilometer का 15 है, लेकिन उससे आगे आप जितना भी आगे जाएंगे, एक kilometer आगे आप बढ़ते हैं, अगर पहले kilometer का 15 हो गया, अब आप जितने भी kilometer आगे बढ़ेंगे, तो एक kilometer का 8 रुपे और एड हो जाएगा, 8 rupees और एड हो kilometer के लिए 15 रुपीज लगेगा, आगे आप next kilometer जाते हैं, तो 8 एड हो जाएगा, फिर से आप एक और kilometer जाते हैं, फिर से 8 एड हो जाएगा, इसका solution देख लेते हैं, कैसे करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे, for first kilometer, फिर कितना दे रखा है, किराया इसका 15 रुपी 8 रुपीज और एड कर दो उसमें, तो यह कितना हो जागा, 23 रुपीज हो जाएगा, 3 kilometer आपको जाना है, 3 kilometer जाना है, तो 8 रुपीज और एड कर दो इसमें, 23 में 8 रुपीज और एड कर देंगे, तो यह कितना हो जागा, 31, आपको अगर 4 kilometer जाना है, 8 रुपीज और एड कर है कौन कौन से है 15 फिर 23 फिर हमें दे रखा है 31 39 और फिर इसी तरीके से आगे तक चेक कर लेते हैं यह नंबर AP में है या नहीं है कैसे चेक करते हैं D की value निकालेंगे हर second term में से first term को minus करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 8 बचेगा यहां पर 31 में से फिर हम चेक करेंगे 31 थर्ड में से second term को minus करेंगे तो भी कितना आएगा 8 आ जाएगा 39 में से किसको minus करेंगे 31 को जाएट तो यहां पर difference कैसा है same तो जब difference same होता है तो हम बोल सकते हैं यह वाली number किस में हैं AP में हैं तो यहां पर हम बोलेंगे difference is same difference is same so it is an AP मतलब यह जो number है यह number हमारे क्या है AP में है यह वाले number AP हो जाएगे ठीक है तो बात समझ में आ गई होगी कैसे हमें इसको बताना है कि यह AP में है या नहीं है अब चलते हैं इसके second part पर फर्स्ट पार्ट हमने देख लिया second part देख लेते हैं इसका है the amount of air present in a cylinder air cylinder के अंदर air का amount जो भी present है when a vacuum pump removes one upon four मतलब four में से one part of the air remaining in the cylinder at a time क्या कहना चाह रहे हैं यहां पर कि मतलब cylinder के अंदर जो air है तो जो vacuum pump है वो एक बार में जितना भी उसका volume है उसका one upon four remove कर देता है मतलब उसमें से निकाल देता एक तरीके से फिर जो बची उसके अंदर air उसका फिर से one upon four उसमें से निकल जाता है फिर तो कैसे solve करेंगे यहां पर जो air का amount होगा cylinder के अंदर उसके volume को हम कुछ ना कुछ let कर लेते हैं जिससे थोड़ा आसानी हो जाएगी समझने में तो सबसे पहले लिखेंगे यहां पर लेट करेंगे जो फोर का मल्टिपल हो जिससे थोड़ा सा हमें आसानी हो जाएगी यहां पर तो 48 हमने यहां पर लेट कर लिया है अब इसका हमें क्या करना है एक बार जब यह vacuum pump connect होगा तो यह remove करेगा इसका 1 upon 4 तो इसका 1 upon 4 निकाल लेते हैं तो 1 upon 4 इसका निकालेंगे कि इसका 48 का 1 upon 4 निकालेंगे 1 upon 4 कर लेंगे हम यहां पर तो यह 4 voor 1 जसा 4, 2 मुझे मतलब 12 यहां से remove हो जाएगी एर इसमें से तो 48 में से अगर हम 12 remove कर दें तो यह कितना बच जाएगे 48- 12 तो 36 बच जाएगे अब इस 36 का 1 upon 4 हमें निकालना पड़ेगा तो 36 का 1 upon 4 निकाल लेते हैं 36 1 upon 4 तो 4 9 जा 30 मतलब अब इस में से कितनी remove होगी 9 तो 36 minus का 9 तो ये बचेगी 27 ठीक है अब हमारे पास ये number आ चुके हैं अब हम ये चेक करेंगे कि ये एक AP है या नहीं है तो पहले number 48 then 36 and then 27 इसी तरीके से आगे तक तो चेक करेंगे इसका difference कैसे निकालते हैं d is equal to second term में से first term minus करेंगे तो ये 48 हो जाएगी minus करेंगे तो कितना बचेगा 12 इसको भी चेक कर लेते हैं आगे यहाँ पर हम 12 लिख लेते हैं इसको चेक करेंगे तो इसमें से इसको minus करेंगे 27 में से कितना minus करना है 36 तो ये कितना बचेगा 9 बताओ difference कैसा है same है same है क्या बताओ नहीं है ना तो difference same नहीं है इसका मतलब ये एक AP नहीं है तो हम यहाँ पर लिख देंगे difference is difference is not same not same so it is not an AP ये एक AP नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि इसका difference same नहीं है बात समझ में आ चुकी होगी कैसे हमें इसको solve करना है अब इसका third part question number one का देख लेते हैं क्या दे रखा है यहाँ पर the cost of digging a well एक कुए को खोदा जाता है after every meter of digging when it cost 150 for the first meter and rises rupees 50 for each subsequent meter same वैसा ही है first वाले की तरह question number first की तरीके का ये भी है मतलब पहले meter के लिए कितनी cost दी जाती इतने पैसे दिये जाती है 150 डिएड सो रुपीज दी जाते है 150 रुपीज और फिर उसके आगे जितना meter होदा जाएगा तो उसमें कितने रुपीज एड होते जाएगे 50 रुपीज फिर 1 meter और तो फिर सिफ 50 रुपीज और एड हो जाएगे तो हर 1 meter के लिए 50 रुपीज और बढ़ जाते हैं ठीक है तो कैसे तो कैसे solve करेंगे हम यहां लिखेंगे cost of cost of digging 1 meter 1 meter का कितना rate है 150 रुपीज अब अगर 2 meter की बात करें तो कितना हो जाएगा 50 रुपीज एड हो जाएगा इसमें तो यह कितना हो जाएगा 200 हो जाएगा अब अगर 3 meter की बात करें तो यह कितना हो जाएगा इसमें 50 रुपीज 200 में और add कर देंगे, तो यह कितना हो जाएगा? 250 हो जाएगा. इसी तरीके से 4 m की बात करें, तो इसमें कितना add हो जाएगा? 50 रुपीज और add हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा? सीधा. 300 हो जाएगा. अब यह जो number i है, इनने हमें check करना है, कि ये एक AP है या नहीं है कैसे चेक करेंगे लिख लेते हैं ये सारे नंबर कितना है 150 200 250 next one कितना है 300 इसी तरीके से आगे तक ठीक है तो अब यहाँ पर चेक करेंगे इसका difference तो कैसे करेंगे चेक second में से first को minus करेंगे 200 में से 150 minus किया 50 बचा next 250 में से कितना minus करना है 200 again 50 बचेगा 300 में से minus करके देख लेते हैं 250 तो कितना बचेगा तो difference कैसा आ रहा है यहाँ पर same आ रहा है तो इसका मतलब यह number हमारे किसमे है अपी में है तो हम यहाँ पर लिख देंगे difference is difference is same so it is an AP यह एक AP है कौनसी वाली AP है मतलब यह एक क्या हो जाएगी AP हो जाएगी किस हेसाब से हमने difference पहले इसका check कर लिया है बात समझ में आ गई होगी कैसे solve किया जाता है इस टाइप के question को कैसे solve करते हैं अगर आपके question समझ में आ जाता है कि question क्या कहना चाह रहा है तो आप बहुत ही आसानी से इसका answer बता सकते हैं ठीक है तो आते हैं इसके fourth part पे